Hello friends and my dear student, welcome to my channel. कक्षा 11 गणित चैप्टर 3 त्रिकोणमितीय फलन प्रश्नावली 3.2। हम प्रश्नावली 3.1 पहले ही करा चुके हैं, अगर वो आपने अभी तक नहीं की है तो वीडियो के अंत में हम उसका लिंक दे देंगे, आप उसे टच करके प्रश्नावली 3.1 को कर सकते हैं। तो प्रश्नावली 3.2 के सभी क्वेश्चन यहाँ पर हम कराएंगे और बहुत ही आसान तरीके से कराएंगे, लेकिन इसके लिए आपका बेसिक कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए। तो चलिए करते हैं वीडियो को शुरू। अब देखिए यहाँ पे आपको एक समकोण त्रिभुज और एक ये वृत्त दिखाई दे रहा हुआ है। तो यहाँ मैंने ये क्यों बनाए, तो इसको बना, बनाने का कारण ये है कि आपको अंतर मालूम चलना चाहिए कि जो आपने हाई स्कूल में त्रिकोणमिति पढ़ी है और जो अब त्रिकोणमिति पढ़ने जा रहे हैं उसमें क्या अंतर है। तो जो हाई स्कूल में हमने त्रिकोणमिति पढ़ी थी वो पूरी की पूरी समकोण त्रिभुज पे आधारित थी, जो आपको ये वाला समकोण त्रिभुज दिखाई दे रहा था, इसलिए हम वहाँ बोलते थे इसको त्रिकोणमितीय अनुपात। अनुपात बोलने का कारण ये था, आपने एक ये देखा होगा लाल बटे कक्का, ये आपने पढ़ा होगा, जिन्होंने नहीं पढ़ा तो आप देख लें। तो इसकी हेल्प से हम छह त्रिकोणमितीय अनुपात कौन कौन से, एक साइन, कोस, टेन और ये यहाँ पर कोसेक और ये सेक और ये कोट, तो इनको हम आसानी से याद रख सकते हैं। जैसे साइन थीटा क्या होता है, साइन थीटा होता है एल बटे के, यानी कि लंब बटे। तो आप देखिए मैं यहाँ बता रहा था कि यहाँ हम त्रिकोणमितीय अनुपात क्यों बोलते हैं, क्योंकि साइन, कोस, टेन सभी इस समकोण त्रिभुज की दो भुजाओं के अनुपात होते हैं, इसलिए हम इन्हें बोलते हैं त्रिकोणमितीय अनुपात। जैसे साइन क्या है, लंब और ये कर्ण, लंब और कर्ण का अनुपात है, इसलिए हमने साइन को क्या बोला, त्रिकोणमितीय अनुपात। इसी प्रकार से अगर हम कोस की बात करें तो कोस थीटा होता है, देखिए कोस कहाँ पर है, ये वाला कोस, कोस हो गया ए बटे के, यानी आधार बटे कर्ण, यानी कि आधार, आधार कौन सा, ये वाला, ये आधार है, आधार और कर्ण का अनुपात है, इसलिए कोस को भी हम बोलते हैं त्रिकोणमितीय अनुपात। तो छः के छः यानी sine, cos, tan, cosec, sec, cot, इन सभी को हम त्रिकोणमितीय अनुपात कक्षा 10 में हम कहते थे। क्यों कहते थे? क्योंकि ये समकोण त्रिभुज की दो भुजाओं का अनुपात थे और ये लाल बटे कक्का की हेल्प से हम आसानी से निकाल सकते थे। जो 90 अंश के सामने वाला होता है उसे हम कर्ण बोलते हैं, जिधर एंगल होता है उसको आधार, और जो थीटा के सामने इसको लंब। अब देखिए यही त्रिकोणमितीय अनुपात को अब हम फर्स्ट ईयर में जो हम पढ़ रहे हैं वहाँ हम कहेंगे इसको त्रिकोणमितीय फलन। अब यहाँ त्रिकोणमितीय फलन क्यों कहेंगे? अब देखिए यहाँ पर जो हम ये एंगल पढ़ रहे हैं, ये एंगल पढ़ते थे हाई स्कूल में डिग्री में, किसमें, डिग्री में। लेकिन यही एंगल अब यहाँ पर अब आप पढ़ोगे रेडियन में, किसमें, रेडियन।
ठीक है। और ये पूरी ट्रिग्नोमेट्री जो आधारित है वो वृत्त पर आधारित है, इसलिए हम इस ट्रिग्नोमेट्री को कहेंगे त्रिकोणमितीय फलन। ठीक, अब कैसे आधारित है, देखिए आपने कोऑर्डिनेट में जो निर्देशांक पढ़ी है बिल्कुल उसी चिन्ह परिपाटी के हिसाब से इसे पढ़ेंगे। इसमें पूरी ट्रिग्नोमेट्री में जो आपको वृत्त दिखाई दे रहा है उसकी जो रेडियस है यानी त्रिज्या है उसे हम एक मान के चलेंगे। क्या मान के चलेंगे, एक, यानी इसकी जो त्रिज्या है वो कैसी है, एक है, यानी इकाई है। ठीक, अब यहाँ पे कोई पॉइंट मान लिया हमने और ये पॉइंट मान लिया P और इसके कोऑर्डिनेट ले लिया हमने ए कोमा बी। और ये ए कोमा बी कैसे आए होंगे, ये रही होगी ए और ये रही होगी बी। ठीक है, और चूंकि ये समकोण त्रिभुज है, समकोण त्रिभुज में अगर हम पाइथागोरस प्रमेय लगाते हैं तो कर्ण का जो वर्ग होता है, आपने देखा होगा कर्ण का जो वर्ग है वो किसके बराबर होता है, आधार का वर्ग प्लस लंब का वर्ग होता है। तो आधार कर्ण कितना है यहाँ पर, क्योंकि ये क्या है, वृत्त की त्रिज्या है और त्रिज्या कहीं भी ले लीजिए सब बराबर होती है, तो ये हो गया वन का स्क्वायर, आधार कितना है इसका ए, ए स्क्वायर, और लंब कितना है बी स्क्वायर। ठीक है, अब यहाँ पर यानी A one is equal to हो गया A square plus B square. अब देखिए यहाँ ए की जगह हम क्या ले सकते हैं, ए क्या है यहाँ पे, आधार बटे कर्ण, यानी कि ए बटे वन, आधार बटे आधार कितना एक है, कर्ण कितना वन है, आधार बटे कर्ण कितना हो जाएगा कोस थीटा, यानी ए कितना हो गया यहाँ पे कोस थीटा। बिल्कुल इसी प्रकार से जो बी आ जाएगा लंब बटे कर्ण से, ये आ जाएगा साइन थीटा। ठीक है, और ए और बी की वैल्यू हम यहाँ पर रख दें तो देखिए ये वही सरसमीका आ गई जो हमने हाई स्कूल में समकोण त्रिभुज से प्राप्त की थी। तो कहने का मतलब यह है कि होंगे तो वही साइन कोस टेन जो आपने हाई स्कूल में पढ़े हैं, बस अंतर इतना, हाई स्कूल में हम साइन कोस टेन को त्रिकोणमितीय अनुपात कह रहे थे और अब हम यहाँ पर इनको त्रिकोणमितीय फलन कहेंगे, बस इतना अंतर है। अब देखिए यहाँ पे चिन्ह परिपाटी का आपको बहुत ध्यान रखना, क्योंकि इस एक्सरसाइज में जो क्वेश्चन होने वाले हैं वो चिन्ह परिपाटी के हिसाब से होंगे और चिन्ह परिपाटी बिल्कुल ऐसे लेंगे जैसे हम निर्देशांक में लेते हैं। तो इसको मैं विस्तार से नेक्स्ट पेज पर आपको समझाता हूँ, जिससे आपको क्वेश्चन करने में कोई प्रॉब्लम नहीं आए। अब देखिए जो मैं बताने जा रहा हूँ ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इसी से क्वेश्चन होने वाले हैं। तो यहाँ पर देखिए चिन्ह परिपाटी की मैं बात कर रहा था, तो हम जानते हैं कि ए जो होता है एक्स की धन दिशा में है तो यहाँ पर पॉजिटिव लेंगे, बी भी पॉजिटिव लेंगे, तो इससे कोऑर्डिनेट हो गए ए कोमा बी। इसी प्रकार से अगर ये जो होगा वो एक्स अक्ष की ऋण दिशा में है तो यहाँ पर ये माइनस में होगा, और यहाँ पे जो बी होगा ये एक्स अक्ष की धन दिशा में होगा तो ये प्लस का बी हो जाएगा। ठीक है, इसी तरह से यहाँ पर देखिए माइनस ए है, ये जो है बाई अक्ष की ऋण दिशा में है तो यहाँ पे माइनस का बी आएगा। इसी प्रकार से यहाँ पर देखिए ए तो पॉजिटिव है लेकिन ये बाई अक्ष की ऋण दिशा में है तो यहाँ पे ये माइनस का बी हो जाएगा। तो अगर हम कोऑर्डिनेट की बात करें तो इसके कोऑर्डिनेट कितने हो जाएंगे, minus A comma B. जैसा कि आप जानते हैं सेकंड क्वाड्रेंट में माइनस ए कोमा बी होते हैं। इस तरह थर्ड क्वाड्रेंट में जो निर्देशांक होते हैं वो क्या होते हैं, minus A comma minus B. और जो फोर्थ क्वाड्रेंट होता है उसमें जो निर्देशांक होते हैं वो प्लस कोमा माइनस, ठीक है। अब यहीं से आपको चिन्ह का पता चलेगा, ठीक है। अब जरा ध्यान देना, जैसे सबसे पहले लिखा हमने साइन थीटा, ठीक है। अब हम फर्स्ट क्वाड्रेंट की बात करें, क्योंकि फर्स्ट क्वाड्रेंट में ए और बी ये यहाँ पर सभी में जगह त्रिज्या कितनी है वो बनी है, क्योंकि इकाई का एक इकाई का वृत्त है तो सभी की जो त्रिज्या होगी वो वन होगी। तो यहाँ पर ज़रा ध्यान समझेंगे, क्योंकि साइन कॉस टेन कोई सा भी निकालेंगे हम फर्स्ट क्वाड्रेंट में, ए और बी दोनों ही पॉजिटिव है, इसलिए फर्स्ट क्वाड्रेंट में सभी के सभी प्लस में रहेंगे। तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में तो कोई खास बात है नहीं। साइन थीटा क्या हुआ, लंब बटे कर्ण, लंब कितना है बी और कर्ण कितना है एक, ये आ जाएगा, ठीक है। इसी तरह कोई सा भी आप निकाल सकते हैं। अब मैं सेकंड क्वाड्रेंट की बात करता हूँ, देखिए ये तो हो गया फर्स्ट में, आप इसी तरह निकाल लेंगे। अब देखिए सेकंड क्वाड्रेंट में ये फर्स्ट क्वाड्रेंट कहलाएगा, ये सेकंड कहलाएगा, ये वाला जो है थर्ड क्वाड्रेंट कहलाएगा और ये कहलाएगा फोर्थ क्वाड्रेंट, ठीक है। अब देखिए सेकंड क्वाड्रेंट में अगर हम साइन थीटा निकालना चाहते हैं तो साइन थीटा क्या होगा, लंब बटे कर्ण। साइन थीटा देखिए यहाँ से लंब बटे कर्ण यानी कि एल बटे के। लंब कितना है यहाँ पे, देखिए लंब है प्लस का और कर्ण कैसा है, लंब बटे कर्ण, ये ये प्लस का है, तो कैसा चिन्ह हो गया, प्लस में आ गया। और यहाँ पर अगर हम कोस थीटा निकालें तो देखिए कोस थीटा क्या होता है, आधार बटे कर्ण, आधार कितना है माइनस में, आधार बटे कर्ण। तो पहले मैं इसको सूत्र को लिख देता हूँ, मैं सारे नहीं लिखूंगा क्योंकि मैं कुछ ही लिख के दिखाऊंगा। आधार बटे कर्ण, तो यहाँ पर देखिए आधार कैसा है माइनस में, कर्ण कैसा है प्लस में, तो कोस कैसा हो गया माइनस में, यानी कि फर्स्ट क्वाड्रेंट में तो सभी प्लस में रहेंगे, sine cos tan cosec sec, क्यों, क्योंकि यहाँ पे कहीं भी माइनस चिन्ह नहीं है। सेकंड क्वाड्रेंट में वही माइनस में रहेंगे जिसमें ए आएगा। अब एक इसके इसमें आ रहा, देखिए एक इसमें आएगा, यानी कि ये हो जाएगा इसका थीटा, ये हो जाएगा इसका आधार, ये हो जाएगा लंब, ये हो जाएगा कर्ण। इधर ये आधार है तो ये हो जाएगा लंब, ये हो जाएगा कर्ण, और यहाँ पे देखिए ये आधार है ही, ठीक है, ये आधार और ये लंब और ये कर्ण, कर्ण तो हमेशा यही रहेगा। अब जहाँ भी माइनस में देखिए यहाँ पे कोई सा भी फॉर्मूला लगा लीजिए, देखिए सेकंड क्वाड्रेंट में जैसे मान लीजिए टेन का लगाते हैं तो टेन थीटा क्या होगा, लंब बटे आधार, एल बटे ए। तो देखिए इसका चिन्ह मालूम चलने वाला है कि सेकंड क्वाड्रेंट में टेन का चिन्ह कैसा होता है। तो लंब कैसा देखिए प्लस का है, आधार कैसा देखिए माइनस का, तो इसका मतलब सेकंड क्वाड्रेंट में जो टेन होता है वो माइनस में होगा, ठीक है। अब कोई सा देख लीजिए, किसी का भी आप निकाल सकते हैं। आप मान लीजिए एक हम देखो मैं निकाल कर दिखा देता हूँ आपको, एक निकाल कर दिखा देता हूँ थर्ड क्वाड्रेंट का, कौन सा निकालना चाहेंगे कोई सा भी निकाल लीजिए। जैसे मान लीजिए हम निकालना चाहते हैं साइन थीटा, साइन थीटा क्या होता है, लंब बटे कर्ण, और ये कहाँ से मालूम चलेगा, यहाँ से देखिए लंब कितना से थर्ड क्वाड्रेंट में देखिए लंब क्या है, ये वाला लंब है माइनस का, कर्ण कहाँ पर है, कर्ण है देखिए प्लस का, तो कैसा चिन्ह आ गया कुल मिला के माइनस, यानी कि थर्ड क्वाड्रेंट में साइन कैसा होता है माइनस का। तो हमें कहीं भी रटने की जरूरत नहीं है, इसी के हिसाब से हम सॉल्व करेंगे। तो जैसा कि इसमें चिन्ह है बिल्कुल वैसे ही लेंगे, कहीं भी आपको कोई भी रटने की जरूरत नहीं, बड़े आराम से निकाल सकते हैं। देखिए एक मैं फोर्थ क्वाड्रेंट में निकाल के दिखा देता हूँ। जैसे मान लीजिए आपको क्या निकालना, चलो एक कोसेक निकाल देते हैं। तो कोसेक थीटा क्या होता है, देखिए यहाँ से कोसेक थीटा हुआ कर्ण बटे लंब, कर्ण बटे लंब। तो कर्ण कितना है, कर्ण देखिए यहाँ पे प्लस का है, आधार कितना है कर्ण बटे लंब, लंब कितना है माइनस का भी। तो फोर्थ क्वाड्रेंट में कोसेक कैसा हो गया माइनस का, ठीक है। तो इसकी हेल्प से आप कोई सा भी चिन्ह जो है इस तरह से लर्न रख सकते हैं, ठीक है। तो कोई भी बात आपको रटने की ज़रूरत नहीं है, हम इसी के हिसाब से क्वेश्चन करेंगे। जब मैं क्वेश्चन करूंगा तो और आपको क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देखिए ये एक चित्र आपको दिखाई दे रहा है और लास्ट सूत्र है इसमें। तो इसमें क्या sine two n pi plus theta, यानी कि टू एन पाई का मतलब ये है कि जब एक पूरा राउंड लगाएगा, यानी यहाँ से जाएगा और यहाँ पे राउंड लगाएगा, इस राउंड के बाद जब फर्स्ट क्वाड्रेंट में आएगा तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में सभी प्लस में होते हैं, ठीक है। तो चाहे कोस हो चाहे साइन हो कुछ भी हो, two n pi plus theta बराबर होगा साइन थीटा, यानी यहाँ जो भी एंगल होगा वो यहाँ पे लिख देंगे, ठीक है। चाहे साइन आए चाहे कोस आए, टेन कोट कोस कुछ भी आए। क्यों, यहाँ एन के स्थान पर देखिए जब वन रखेंगे तो एक राउंड लगाएगा, और जब दो रख देंगे तो इसका मतलब दो राउंड लगाए, तीन रखेंगे तो तीन राउंड लगाए। आगे फर्स्ट क्वाड्रेंट में आएगा यानी प्रथम चतुर्थांश में आएगा, और प्रथम चतुर्थांश के सभी चिन्ह जो होते हैं वो प्लस में होते हैं। अब यहाँ पे यदि प्लस की जगह माइनस हो जैसे देखिए, तो ये फोर्थ क्वाड्रेंट में आएगा। फोर्थ क्वाड्रेंट में साइन, साइन क्या होता है लंब बटे कर्ण। लंब कैसा देखिए यहाँ पे माइनस में, कर्ण कैसा है यहाँ पे ये प्लस में, इसलिए माइनस थीटा। कोस थीटा क्या होता है आधार बटे कर्ण, देखिए यहाँ पे मैंने ऊपर लिख दिया है कोस थीटा क्या होगा आधार बटे कर्ण, ठीक है। आधार कैसा है प्लस में, कर्ण इकाई जो है वो हमेशा प्लस में होगी, आधार बटे कर्ण प्लस चिन्ह आ रहा है, ठीक है, इसलिए जो है two n pi minus theta is equal to plus के कोस थीटा, ठीक है। तो बस ये वाला फॉर्मूला और जो हमने पहले ये फॉर्मूले लिखे हैं इसका यूज इस एक्सरसाइज में है। चलिए अब हम करते हैं एक्सरसाइज को शुरू। अब देखिए क्वेश्चन नंबर एक थ्री पॉइंट टू का आज का, निम्नलिखित प्रश्नों के पांच अन्य त्रिकोणमितीय फलनों। तो यहाँ पर फलनों का मतलब समझ में आ गया होगा क्योंकि ये वृत्त पर आधारित है, इसलिए इसे हम त्रिकोणमितीय फलन कह रहे हैं। का मान ज्ञात कीजिए। Cos x is equal to minus के वन अपॉइंट टू, एक्स तीसरे चतुर्थांश में स्थित है। तो यहाँ पे इस थीटा के स्थान पे हमें दे रखा है एक्स, ठीक है। एंगल क्या दे रखा है हमें एक्स, तो एंगल कुछ भी दिया हो सकता है, तो यहाँ पे चूंकि एक्स दिया तो हमने इसको लिख लिया एक्स। तो पहले जो हमें दिया हुआ वो हम लिख लेते हैं। देखिए कोस एक्स बराबर दे रखा माइनस के वन अपॉइंट टू, और हम जानते हैं कोस क्या होता है। देखिए कोस होता है आधार बटे कर्ण, क्या होता है कोस आधार बटे कर्ण, यानी इसका आधार लिखना है एक और कर्ण लिखना है दो। तो आधार कौन सा है ये वाला। अब देखिए चिन्ह परिपाटी के हिसाब से क्योंकि ये एक्स अक्ष की ऋण दिशा में है तो यहाँ पर लिखना है माइनस एक, ठीक है। और क्या होता है कर्ण कितना है दो, कर्ण कौन सा है इसका दो, तो चिन्ह परिपाटी के हिसाब से कर्ण क्या रहेगा दो रहेगा।
क्योंकि अगर हम देखिए यहाँ पर माइनस चिन्ह आ रहा, माइनस तभी हो सकता है जब इन दोनों में से एक माइनस में हो। अब चूंकि आधार जब माइनस में हो गया तो ये ऑटोमेटिक प्लस में होगा। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर पाइथागोरस प्रमेय लगाएंगे, इसे ए मान लेते हैं, इसको मान लेते हैं बी, ठीक है। यहाँ से इसका ए बी निकालेंगे, समकोण त्रिभुज ओ ए बी में पाइथागोरस प्रमेय से, ठीक है। तो यहाँ से हम लगा देते हैं समकोण त्रिभुज ओ ए बी में, ठीक है। तो यहाँ से हम क्या निकाल लेंगे, इसका ये फॉर्मूला है, कर्ण का वर्ग बराबर क्या होता है, आधार का वर्ग। मैं अभी चूंकि पहला क्वेश्चन है तो पूरा करा रहा हूँ इसके, उसके बाद शॉर्ट कर दूंगा। देखिए कर्ण क्या है यहाँ पर दो है, आधार कितना है माइनस एक, और लंब यहाँ पर निकालना, यानी कि इसे हम लंब को शॉर्टकट में लिख देंगे एल, ठीक है। तो ये हो जाएगा दो दूनी चार, ये हो जाएगा वन, लंब एल का स्क्वायर, यानी लंब निकालना है तो एल स्क्वायर बराबर हो जाएगा चार माइनस एक, मैं यहाँ इसे सही से लिख देता हूँ, चार माइनस एक, ठीक है। तो ये एल स्क्वायर बराबर हो गया थ्री। अब जरा यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है, यहाँ पर बस आपने सही से ध्यान दे लिया तो समझ लो क्वेश्चन हो गया। अब देखिए यहाँ पर जब स्क्वायर रूट लेते हैं तो प्लस माइनस आता है, तो यहाँ पर प्लस लेंगे या माइनस लेंगे, तो जरा ध्यान से देखना कि ये ए बी जो है वो बाई अक्ष की ऋण दिशा है, कौन सी, बाई अक्ष की, ये वाली बाई अक्ष की ऋण दिशा, माइनस चिन्ह आएगा यहाँ पे, कैसा चिन्ह आएगा यहाँ पे, माइनस, बाई अक्ष की ऋण दिशा में है तो यहाँ पे लिया जाएगा माइनस का रूट, ठीक है। तो यहाँ प्लस माइनस है तो हम कैसा चिन्ह लेंगे, माइनस वाला। तो यहाँ पे ध्यान रखना दोनों में से कोई सा एक चिन्ह लेना है, लेकिन वो लेंगे जो चिन्ह परिपाटी के हिसाब से बैठ रहा हो। अब हमें क्या निकालना है, अब आगे वाले निकाल, अब देखिए ये निकलते ही हम सब कुछ निकाल डालेंगे। तो इसका देखिए ये हो गया इसका आधार, ये हो गया इसका कर्ण। अब जो हमसे कह रहा है वो निकालते चले जाओ। सबसे पहले हम निकालेंगे, क्या कह रहा है अन्य पाँच, तो सबसे पहले हम निकालेंगे साइन। तो साइन, साइन एक्स की जगह हम क्या लिखेंगे, हमने पहले बताया था साइन एक्स की जगह लिखेंगे हम, वो साइन थीटा की जगह लिखेंगे साइन एक्स। तो साइन एक्स होगा साइन लंब बटे कर्ण, एल बटे के। तो लंब कितना देखिए अभी निकाला था ताज़ा रूट थ्री, कर्ण कितना है, कर्ण यहाँ पर दे रखा दो, तो आंसर कितना आ गया, माइनस हमेशा शुरू में लिखा जाता है, रूट थ्री अपॉन टू, ये आंसर है। बिल्कुल इसी प्रकार से हम निकालेंगे दूसरा कोस, कोस तो हमें दिया हुआ था, ठीक है, अन्य निकालना, अब निकालेंगे टेन, Tan x, tan x क्या होगा, फॉर्मूला देखिए, टेन एक्स लंब बटे आधार, एल बटे ए। लंब कितना है, लंब है हमारे पास, लंब अभी निकाला हमने माइनस का रूट थ्री, आधार कितना है, आधार है माइनस का वन। अब देखिए माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, तो आंसर क्या आया, प्लस का रूट थ्री। ठीक है, क्योंकि ये थर्ड क्वाड्रेंट की बात कर रहा था तो इसलिए हम थर्ड क्वाड्रेंट में निकाल रहे हैं, तो थर्ड क्वाड्रेंट में ये बैठता है। अगर हमसे सेकंड कहता तो हम यहाँ कैलकुलेट करते, फर्स्ट कहता तो यहाँ पर, और फोर्थ कहता तो यहाँ पर। ठीक है, तो साइन, साइन निकाल दिया, टेन निकाल दिया। अब हम निकालेंगे इसका कोस, सेक और कोट। तो चलिए मैं इस क्वेश्चन को यहाँ से हटा देता हूँ। तो देखिए यहाँ पर हमने साइन निकाल दिया, कोस हमें दे रखा था, टेन निकाल दिया। अब किसका नंबर है, कोसेक का, तो हम यहाँ पे कोसेक निकाल देते। तो मैंने देखिए यहाँ पे एरो निकाल दिया जिससे तुम्हें मालूम चल जाए। अब हम यहाँ पर निकालेंगे कोसेक। कोसेक एक्स क्या होता है, देखिए कोसेक होगा कर्ण बटे लंब, ये मैंने लिख दिया जिससे आपको कन्फ्यूजन ना हो। कर्ण कितना है, कर्ण है यहाँ पर देखिए, कर्ण है प्लस के दो और लंब है यहाँ पर माइनस का रूट थ्री। कोई रटने की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल आपको कोई बड़े आराम से इसको करेगा। देखिए सेक, सेक एक्स, सेक क्या होगा, देखिए सेक होगा कर्ण बटे आधार, कुछ नहीं रटना। कर्ण कितना है, कर्ण देखिए यहाँ पे है प्लस का दो, आधार कैसा है माइनस का एक, तो आंसर क्या आया इसका, माइनस का दो, क्योंकि प्लस माइनस माइनस। अब क्या रह गया, अब रह गया हमारा कोट। ठीक है, तो कोट एक्स क्या होगा, कोट का फॉर्मूला है आधार बटे लंब, आधार बटे लंब। आधार कितना देखिए, आधार है यहाँ पे माइनस का वन, लंब कितना माइनस का रूट थ्री, माइनस माइनस हो गया प्लस, यानी कि वन अपॉन रूट थ्री आंसर आ गया। चाहो तो टेन वाले को ही उल्टा कर सकते हो, बात यही है। तो यहाँ पर देखिए पूरे त्रिकोणमितीय अनुपात मैंने तृतीय चतुर्थांश में निकाल दिए हैं। अब मैं आपको अगला क्वेश्चन कराता हूँ जिससे और क्लियर हो जाए। तो देखिए क्वेश्चन नंबर दो स्क्रीन पर आ चुका है। साइन एक्स बराबर रेखा थ्री अपॉन फाइव, तो एक्स दूसरे चतुर्थांश में, देखिए यहाँ ध्यान देने वाली बात है, दूसरा चतुर्थांश, दूसरा चतुर्थांश कौन सा होता है, ये फर्स्ट हो गया, ये सेकंड, यानी जो भी काम करना हमें अब इसमें करना है। तो चिन्ह परिपाटी के हिसाब से ये चिन्ह होता है प्लस का और इधर होता है माइनस का, तो ए यहाँ पर जो होगा ये माइनस में होगा। ठीक है, आधार कैसा लेना हमें माइनस में, और यहाँ पे वाई अक्ष की धन दिशा यानी कि ये भी प्लस में लेना है, ये हमें कैसा लेना माइनस में लेना है, ये प्लस में लेना है, और ये ऑलवेज पॉजिटिव रहता है। ठीक है, इस हिसाब से हमें लेना है। तो यहाँ पे क्या दे रखा थ्री अपॉन फाइव, और साइन थीटा हम क्या जानते हैं लंब बटे कर्ण, लंब बटे, यानी कि इसका जो लंब हो गया वो थ्री और कर्ण जो हो गया वो फाइव हो गया। लंब कितना हो गया, प्लस के थ्री लेंगे, और कर्ण जो लेंगे वो क्या लेंगे, प्लस के फाइव, कर्ण जो लेंगे प्लस के फाइव। ठीक है, अब हम जो है यहाँ पर क्या निकाल लेते हैं, इसका आधार निकाल लेते हैं। तो आधार ओ बी, तो आप शॉर्टकट में निकाल दें, ओ बी बराबर हो जाएगा अंडर रूट कर्ण का स्क्वायर यानी कि ओ ए का स्क्वायर माइनस ए बी का स्क्वायर। आप इसे शॉर्टकट में ऐसा निकाल सकते हैं, यानी आधार बराबर कर्ण स्क्वायर माइनस लंब स्क्वायर। ओ ए कितना है, ओ ए है, ओ ए यानी ओ ए का मतलब आधार, आधार, हम आधार तो हमें निकालना था तो वही गलत हो गया, इसको इरेज कर देता हूँ। लंब तो हमें दे रखा, लंब और कर्ण दे रखा, मैं इसको ठीक से लिख देता हूँ। ये है लंब बटे कर्ण। ठीक है, तो लंब कर्ण हमें दे रखा, आधार निकालना, तो आधार मैं इस शॉर्टकट में ऐसा लिख देते हैं, आधार इज इक्वल टू हो जाएगा कर्ण का स्क्वायर माइनस लंब का स्क्वायर, क्योंकि हमेशा कर्ण में से माइनस करना, कर्ण निकालेंगे तो दोनों प्लस, और कर्ण आधार या लंब निकालेंगे तो कर्ण में से माइनस करना। कर्ण कितना है हमारे पास, देखिए पाँच, लंब कितना है तीन, इसे सॉल्व कर लेते हैं। तीन पाँच का वर्ग हो गया पच्चीस, तीन का वर्ग हो गया नौ, और ये आ जाएगा सोलह। और यहाँ पे कैसा चिन्ह लेना है, देखिए यहाँ ध्यान रखना है, यहाँ पे आधार कैसा लेना है, यहाँ पे माइनस में लेना, तो यहाँ से सोल्व होके प्लस माइनस में आएगा, क्या आएगा सोल्व होके प्लस माइनस चार, लेकिन हमें क्या लेना है यहाँ पे माइनस लेना। क्यों लेना, क्योंकि सेकेंड क्वाड्रेंट में आधार जो होगा वो माइनस में होगा, एक्स अक्ष की ऋण दिशा में। ठीक है, बस इस बात का ध्यान रखना। अगर ये वाली बात समझ में आ गई तो समझ लो क्वेश्चन हो गया। अब हमसे क्या क्या पूछा वो हम निकालते चले जाएंगे। पाँच पूछें तो साइन हमें दे रखा है, उसके बाद सबसे पहले निकालेंगे कोस, कोस एक्स। कोस एक्स क्या है, आधार बटे कर्ण। आधार कितना है, आधार अभी निकाला हमने ताज़ा ताज़ा, माइनस के चार, कर्ण कितना है प्लस के पाँच, तो कितना आ गया आंसर, आंसर आ गया माइनस के चार बटे पाँच। ठीक है, ये आ गया कोस एक्स। लो जी एक निकल गया। ठीक, अब क्या निकालना, कोस के बाद निकालेंगे हम, आएगा tan, tan x. Tan x क्या होता है, देखिए लाल लाल बटे का से लंब बटे आधार, लंब बटे आधार। लंब कितना है, लंब है प्लस का तीन, आधार है, आधार हमने अभी निकाला था माइनस का चार, तो आंसर कितना हुआ माइनस का तीन बटा चार, ये आंसर हो गया। उसके बाद निकालेंगे कॉसेक, कंटिन्यू निकालते चले जाइए। कॉसेक एक्स, कॉसेक एक्स क्या होगा, कॉसेक कर्ण बटे लंब, कर्ण बटे लंब। कर्ण कितना है, कर्ण है इसका प्लस का पाँच, कर्ण बटे लंब, लंब है प्लस का तीन, तो आंसर कितना हुआ पाँच बटा तीन, ये आंसर हो गया। उसके बाद निकालेंगे सेक। सेक क्या होगा, सेक है कर्ण बटे आधार। तो आपके बात समझ में आ रही होगी, कर्ण कितना है इसका, कर्ण है देखिए कर्ण है प्लस का पाँच, आधार है इसका माइनस का चार, तो प्लस माइनस जो होता है वो माइनस का होता है, तो आंसर हो गया फाइव अपॉन फोर। उसके बाद लास्ट वाला निकालेंगे कोट। कोट क्या हुआ, आधार बटे लंब, आधार बटे लंब। आधार कितना है, आधार है यहाँ पे प्लस का तीन, नहीं आधार कितना प्लस माइनस का चार, गलत हो गया, आधार है यहाँ पे माइनस का चार और लंब कितना है, लंब है यहाँ पर प्लस का तीन, तो आंसर कितना हुआ माइनस के चार बटे तीन, ये आंसर। ठीक है, बात समझ में आ गई होगी आपके, बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। अब चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थ्री, इसमें तृतीय चतुर्थांश में निकालना। तो तृतीय चतुर्थांश का तो हम क्वेश्चन अभी करा चुके हैं, ठीक है। और उसके बाद ये है चतुर्थांश, चतुर्थ चतुर्थांश और ये है दूसरे चतुर्थांश। तो एक चतुर्थ चतुर्थांश को और मैं करा देता हूँ, चौथा क्वेश्चन। तो क्वेश्चन नंबर थ्री एक आपको होमवर्क में करना और दूसरा करना है क्वेश्चन नंबर पाँच आपको होमवर्क में करना, ठीक है। तो मैं अब एक चौथे चतुर्थांश का और करा देता हूँ क्वेश्चन नंबर चार। तो क्वेश्चन नंबर चार में यहाँ पे आपको करा देता हूँ, ठीक है। तो पहले मैं यहाँ पे सर्किल बना देता हूँ। तो देखिए क्वेश्चन नंबर चार के लिए मैंने ये सर्किल बना दिया है। क्वेश्चन नंबर पाँच आपको होमवर्क में करना है और एक क्वेश्चन नंबर तीन। इनके आंसर आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें जिससे आंसर मैच हो जाए। तो यहाँ पर देखिए चतुर्थ चतुर्थांश की बात कर रहा था, चतुर्थांश कहाँ पर होता है, चतुर्थ यहाँ पर होता है, ठीक है। तो ये क्या है, एक्स अक्ष की पॉजिटिव डायरेक्शन है और ये एक्स अक्ष की निगेटिव डायरेक्शन है, यहाँ पे वाई अक्ष की पॉजिटिव और ये वाई अक्ष की निगेटिव, ठीक। हमें क्या दे रखा, जो दे रखा पहले वो लिख लेंगे। तो हमें पहले वो लिख लेता हूँ मैं, जैसा कि क्या होता है यहाँ पे साइन कोसेक और साइन, साइन कोस लिख देता हूँ मैं, ये साइन कोस टेन या लाल बटे कक्का, क्योंकि इसकी तो ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। यहाँ पर क्या आएगा, कोसेक, यहाँ सेक और यहाँ आएगा कोट, ठीक है, इसकी ज़रूरत पड़ेगी। अब इसके बाद जो हमें दे रखा, क्या दे रखा, सेक दे रखा, सेक एक्स बराबर दे रखा है तेरह बटे पाँच, ठीक है। और सेक क्या होता है, सेक थीटा होता है कर्ण बटे, सेक थीटा क्या होता है, कर्ण बटे आधार, कर्ण बटे आधार, ठीक है। तो इसे इरेज करके थोड़ा सा सही से लिख दूँ।
कर्ण बटे आधार। अब देखिए कौन से चतुर्थ चतुर्थांश में है, तो कर्ण, कर्ण कितना है इसका तेरह, तो भाई कर्ण तो ये तो प्लस में ही रहेगा। आधार कितना पाँच, तो आधार चेंज परिपाटी के हिसाब से आधार ये हो गया, तो ये हो गया प्लस का, तो ये भी प्लस का रखना है और ये भी प्लस का। क्यों रखना है दोनों प्लस में? क्योंकि ये जो है चतुर्थ चतुर्थांश में, चतुर्थ चतुर्थांश में ये हो गया मूल बिंदु से एक्स की धन दिशा में, इसलिए प्लस आया। और चूंकि ये पूरे की वैल्यू पॉजिटिव थी तो ते, जो तेरह होगा वो ऑटोमेटिक प्लस का ही होना चाहिए, तभी प्लस हो सकता है ये, ठीक है। तो अब यहाँ पर देखिए सेक आ गया। अब हमें क्या निकालना, पहले इसका ये निकालेंगे, ये हो जाएगा इसका आधार, ये हो गया इसका कर्ण। तो हम पहले इसका लंब निकालेंगे। लंब कितना होगा, अंडर रूट में आप शॉर्ट में निकाल सकते हैं, कर्ण का स्क्वायर माइनस के आधार का स्क्वायर, ठीक है। फॉर्मूला वही है, कर्ण स्क्वायर इज इक्वल टू आधार स्क्वायर प्लस लंब स्क्वायर। तो देखिए कर्ण कितना है, कर्ण है तेरह, आधार कितना है, आधार है यहाँ पे पाँच। सोल्व करेंगे तो तेरह तेरह होते हैं वन सिक्सटी नाइन और ये हो जाएंगे पाँच पंजे पच्चीस, कितना आएगा सोल्व होके, ये आएगा एक सौ चवालीस। अब ज़रा ध्यान देंगे, यहाँ सोल्व होकर आएगा प्लस माइनस के बारह। अब लेंगे कैसे, जो लंब आ रहा है वो बाई अक्ष की ऋण दिशा में आ रहा है नीचे की ओर, देखिए ये कैसा चिन्ह है माइनस का, तो यहाँ पर लेना हमें लंब बराबर माइनस का बारह, तो कैसा चिन्ह लेंगे यहाँ पे हम, माइनस का बारह। बस यही आपको ध्यान रखना, यहीं पे गड़बड़ होने के चांस रहते हैं। तो आप देखिए क्या करेंगे, निकालते जाइए। क्या निकालना हमें सबसे पहले साइन निकालना, तो मैं यहाँ से निकालता हूँ शुरू से। साइन क्या होगा, देखिए लाल बटे कक्का से एल बटे के, एल बटे के, और एल कितना है, एल है माइनस के बारह, अभी निकाला हमने, और कर्ण कितना है, कर्ण है तेरह, ये आंसर आ गया। क्या आ गया इसका आंसर, माइनस के बारह बटे तेरह, ठीक है। साइन के बाद निकालेंगे कोस। कोस क्या होगा, कोस होगा आधार बटे कर्ण, आधार बटे कर्ण। आधार कैसा है, आधार है प्लस का पाँच, कर्ण कैसा है, कर्ण भी प्लस का तेरह है, तो आंसर कितना आया, पाँच बटे तेरह, ये आंसर आ गया। उसके बाद निकालेंगे टेन, टेन एक्स क्या होगा, लंब बटे आधार, ठीक है, लाल बटे कक्का से देख के निकालना। लंब है यहाँ पे माइनस के बारह, आधार है यहाँ पे प्लस का पाँच, तो आंसर आ गया माइनस का बारह बटे पाँच, ठीक है, चिन्ह सहित लगाएंगे। टेन के बाद आएगा कोट, कोसेक, कोसेक निकालेंगे यहाँ से, कोसेक एक्स, कोसेक एक्स क्या होगा, कर्ण बटे लंब, कर्ण बटे लंब। कर्ण कितना है, कर्ण है यहाँ पे तेरह प्लस के, और कर्ण बटे लंब, लंब के माइनस का है, ठीक है। तो आंसर कितना जाएगा, तेरह बटे माइनस का तेरह बटे बारह, ये आंसर आ गया। उसके बाद आएगा कोसेक के बाद सेक, सेक तो हमें दे रखा था, बस क्या निकालना हमें, कोट निकालना। तो चाहो तो ये पलट भी सकते हो, उसके टेन वाले का पलट दो तो कोट निकल जाएगा, लेकिन मैं पूरे निकाल कर दिखा रहा हूँ। आधार कितना, आधार प्लस का पाँच, लम लम माइनस का बारह, तो कितना आ गया आंसर, माइनस के पाँच बटे बारह। जो टेन वाला है उसको पलट दो तो भी आंसर निकल जाता है। टेन वाला देखिए ये है बारह बटे पाँच, ये पाँच बटे बारह, ये इसका आंसर आ गया। तो मैं समझता हूँ ये क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब देखिए जो सेकंड टाइप का क्वेश्चन है, अब ये वाला है क्वेश्चन नंबर छः से लेकर दस तक। तो ये क्वेश्चन बिल्कुल एक जैसे हैं, बस आप एक दो क्वेश्चन अच्छे से समझ लो, बाकी क्वेश्चन बड़े आराम से कर लोगे। चलिए अब हम करना देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स कैसे करेंगे पहले इसको समझ लेते हैं। देखिए तो क्वेश्चन नंबर सिक्स आपके देखिए स्क्रीन पर लिखा हुआ है, क्या है क्वेश्चन, साइन सात सौ पैंसठ, ठीक है, इसकी वैल्यू हमें निकालनी है। तो इसके लिए हमने आपको फॉर्मूला बताया था कि ये फॉर्मूला लगना two n pi plus theta is equal to sine theta, ठीक है, या इसको हम यूँ भी ले सकते हैं, टू पाई का मतलब हो गया तीन सौ साठ, यानी कि एन गुणा तीन सौ साठ plus theta is equal to sine theta. Sine है तो साइन लिख देंगे, कोस है तो कोस लिख देंगे। एन का मतलब है यहाँ पे आपको वन टू थ्री कुछ भी हो सकता है। आप देखिए इस फॉर्म में हमें लिखना है पहले इसको कैसे लिखेंगे इस फॉर्म में। इस फॉर्म में लिखने के लिए पहले हमें क्या करना है, बस तीन सौ साठ से सात सौ पैंसठ यानी कि जो भी यहाँ पर दिया होगा उसको भाग करेंगे। कितने बार जाएगा यहाँ पर देखिए दो बार जाएगा, दो जीरो जीरो, दो चंग बारह, दो सत्ते, दो तीन छः एक सात, कितना बचा, ये बचा फोर्टी फाइव, ठीक है। आप देखो क्या लिखना है, ज़रा यहाँ ध्यान से समझना, बस ये लाइन समझ लीजिए। सबसे पहले आपको लिखना है, यहाँ से चालू करना तीन सौ साठ, और फिर पहले लिखना यहाँ से, यहाँ से देखिए दो गुणा तीन सौ साठ यानी कि एन गुणा, एन की जगह क्या है यहाँ पे दो, यानी दो चक्कर लगाए उसने। कितने के चक्कर लगाए, तीन सौ साठ के दो चक्कर लगाए। फिर कहाँ पर आ गया दो चक्कर लगाने के बाद, फिर फर्स्ट क्वाड्रेंट में आ गया ऐसे। आपको ऐसे लिखना दो गुणा तीन सौ साठ गुणा प्लस के पैंतालीस, देखिए ये फॉर्म आ गई एन गुणा तीन सौ साठ प्लस थीटा। अब थीटा के स्थान में क्या है यहाँ पर पैंतालीस, तो हम यहाँ पर लिखेंगे कि इन्हें करने के लिए आपको जो टेबल है वो याद होनी चाहिए। हाई स्कूल में टेबल आपको बताई गई थी, मैं समझता हूँ आपको याद होगी। अभी साइन पैंतालीस की वैल्यू होती है वन अपॉन रूट टू, याद नहीं है तो आप टेबल को याद कर लीजिए। अगर आपको हाई स्कूल की ट्रिग्नोमेट्री नहीं आती है और सीखना चाहते हैं तो हाई स्कूल की पूरी ट्रिग्नोमेट्री हमने अपने चैनल पर डाल रखी है, आप हाई स्कूल में जाके सीख सकते हैं। ठीक है, तो वन अपॉन रूट टू इसका आंसर आ गया, समझ आ गया होगा। अब देखिए एक क्वेश्चन और करा देता हूँ जिससे आपको क्लियर हो जाए। सातवां क्वेश्चन देखिए, देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन आपकी स्क्रीन पे है, चौदह सौ दस निकालना। तो आपको एक बात बता दूं मैं, माइनस का कितना ही बड़ा एंगल हो वो सभी फोर्थ क्वाड्रेंट में आते हैं, और फोर्थ क्वाड्रेंट में कोस और सेक प्लस में होते हैं, बाकी सब माइनस में। तो यहाँ माइनस चिन्ह लगा देंगे, कोसेक चौदह सौ दस। ठीक है, फोर्थ क्वाड्रेंट में आप उससे याद रख सकते हैं, ऐड, एक सेंटेंस है, ऐड शुगर टू कॉफ़ी, तो इसकी हेल्प से आप याद रख सकते हैं। ठीक है, अब जैसे ऐड का मतलब ऑल पॉजिटिव, यानी कि फर्स्ट क्वाड्रेंट में सभी प्लस में रहते हैं। शुगर, शुगर का मतलब सेकंड क्वाड्रेंट में साइन और कोसेक पॉजिटिव रहेंगे, बाकी सब माइनस में। ऐड शुगर टू का मतलब थर्ड क्वाड्रेंट में टेन और कोट पॉजिटिव रहेंगे, बाकी सब माइनस। कॉफ़ी का मतलब हो गया कोस, यानी फोर्थ क्वाड्रेंट में कोस और सेक प्लस में रहते हैं, बाकी सब माइनस में। तो यहाँ पर देखिए इस सेंटेंस की हेल्प से याद रख सकते हैं, ऐड शुगर टू कॉफ़ी, यानी फर्स्ट क्वाड्रेंट में ऑल पॉजिटिव, सेकंड क्वाड्रेंट में साइन और कोसेक पॉजिटिव, यानी कि जो लाल बटे कक्का होता वहाँ ऊपर और उसके जस्ट नीचे वाला। टू का मतलब टेन और कोट पॉजिटिव रहेंगे, को का मतलब कोस और कोस, कोस और सेक पॉजिटिव रहेंगे, बाकी सब माइनस रहेंगे। अब देखिए चौदह सौ दस, अब इसको फिर वही करना, तीन सौ साठ से हम इसको भाग देंगे चौदह सौ दस को। कितने बार भाग दिया जाएगा, हम ये भाग दिया जाएगा चार बार, देखो चार जीरो जीरो, चार छः चौबीस का चार, चार तिया बारह और दो चौदह। तो यहाँ पर देखिए कुछ ज़्यादा ले लें हम, ठीक है, तो अगर ज़्यादा आ रहा है तो हम माइनस वाला ले लेंगे, अगर कम है तो प्लस वाला ले लेंगे। तो ऐसा कुछ करते हैं कि चौदह सौ दस के आसपास वाला ले। तो यहाँ पर देखिए अगर तीन वाला लेंगे तो ज़्यादा कम हो जाएगा, तो यहाँ पर जो बचेगा वो माइनस का बचेगा, चौदह सौ चालीस ज़्यादा है, चौदह दस कम है, माइनस का तीस बचेगा। यानी हम इसको जो लिखेंगे अब ऐसा लिखेंगे, देखिए कोसेक कितना लिखेंगे, यहाँ वही तरीका देखिए ऐसे चार गुणा तीन सौ साठ, इसका मतलब समझ में आ गया, चार चक्कर लगाए कितने के, तीन सौ साठ के, और फिर माइनस कितना आया तीस, यानी कि फोर्थ क्वाड्रेंट में आ गया। और फोर्थ क्वाड्रेंट में हमने बताया था कि कोस और सेक प्लस में है, बाकी सब माइनस में। तो कोसेक तीन सौ साठ माइनस थीटा होगा माइनस का कोसेक थीटा, थीटा की जगह है तीस अंश, ठीक है। और माइनस माइनस देखिए यहाँ पर हो जाएगा प्लस, ये हो गया कोसेक तीस, और कोसेक तीस की वैल्यू कितनी होती है, कोसेक तीस की वैल्यू वही होगी जो साइन तीस की उल्टी, यानी कि दो। साइन तीस का मान होता है एक बटे दो, उसका उल्टा। तो टेबल आप याद कर लीजिए, टेबल दे रखी जो हाई स्कूल वाली टेबल है उसी से इसको याद करना। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट, तो चलिए वो भी मैं नेक्स्ट पेज पे कर देता हूँ। ये क्वेश्चन नंबर एट आपकी स्क्रीन पर आ गया है, tan nineteen pi upon three. तो देखिए पाई, पाई का मतलब होता है एक सौ अस्सी, ठीक है, और इसको हमने तीन से इसको भाग लगा दी, तीन छंग अठारह। अब कितना हो गया, इनकी गुणा कर लीजिए, तो छः नम चौवन का चार और छः एकम छः आठ पाँच ग्यारह, ग्यारह सौ। अब इसको जो है हम फिर भाग लगाएंगे वही, ठीक है। तो कितना आ गया ये, तीन छंग अठारह और ये छः, छः नम चौवन का चार, छः एकम छः और पाँच ग्यारह, ग्यारह चालीस आ गया। अब इसको भाग देंगे तीन सौ साठ से, तीन सौ साठ से ग्यारह सौ चालीस को भाग देंगे तो कितने बार भाग जाएगा ये देखना, तो भाग जाएगा ये तीन बार, तो तीन जीरो जीरो, तीन छंग अठारह, तीन तीन नौ एक दस, कितना बचा जीरो, और ये चौदह में से आठ गए बचा छः, ये बचेगा, ठीक है। तो फिर क्या करना, this multiply this multiply this, क्या करेंगे देखिए तीन चक्कर लगाए उसने, कितने के चक्कर लगाए, तीन सौ साठ के उसने तीन चक्कर लगाए, और फिर कौन से क्वाड्रेंट में आ गया, फर्स्ट क्वाड्रेंट में। फर्स्ट क्वाड्रेंट में जो यहाँ पर है बिल्कुल सेम ऐसे ही रहता है, कोई चेंजिंग नहीं होती है, यानी टेन साठ, और टेन साठ की वैल्यू होती है रूट थ्री। देखिए ये आंसर आ गया। चलिए आप देखिए कि वाला देख लेते हैं, नवा क्वेश्चन। नवा क्वेश्चन मैं यहीं पे कर देता हूँ, क्वेश्चन नंबर नौ क्या है यहाँ पे, साइन माइनस के ग्यारह पाई अपॉन थ्री। तो साइन माइनस थीटा आता है चौथा माइनस के जितने भी एंगल हैं सब फोर्थ क्वाड्रेंट में आएंगे। फोर्थ क्वाड्रेंट में कोस और सेक प्लस में रहते हैं, बाकी सब माइनस में। तो साइन माइनस थीटा होता है माइनस के साइन थीटा, ठीक है। अब पाई की जगह क्या रखेंगे, वही एक सौ अस्सी। अब देखिए तीन से इसका भाग लगा देंगे, तीन छंग अठारह, तो कितना आ जाएगा माइनस का ग्यारह जीरो जीरो ग्यारह छः छियासठ, ठीक है। तो तीन सौ साठ से फिर भाग लगानी है, कितने को लगानी है, छः सौ साठ। दो बार करेंगे, दो जीरो जीरो दो छंग बारह का दो, दो तीन छः एक सात, आपको ज़्यादा आ गई तो माइनस में बचेगा एंगल, जीरो में से जीरो इधर बचा, बारह में से छः गए बचे छः। अब देखिए माइनस अगर ज़्यादा होता तो माइनस में लिखना है और कम होता तो प्लस में। क्या लिखेंगे इसको, अब देखिए जैसा पहले लिखा था हमने, कितने चक्कर लगाए इसमें, दो, कितने के लगाए, तीन सौ साठ के, और फिर कौन से क्वाड्रेंट में रह गया, माइनस का मतलब फोर्थ में रह गया, और फोर्थ में जो होता है साइन का चिन्ह होता है माइनस में, साइन माइनस थीटा आ जाएगा माइनस के, साइन साठ, और साइन साठ की वैल्यू होती है रूट तीन बटे दो, माइनस माइनस प्लस और साइन की जगह लगेंगे रूट तीन बटे दो, ये इसका आंसर आ गया रूट तीन बटे दो। क्वेश्चन नंबर नौ का आंसर आ गया रूट तीन बटे दो। अब देखिए question number ten last question, ये करा देता हूँ। देखिए क्वेश्चन नंबर दस और लास्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है। कोट, फिर हम वही करेंगे जैसा कि अभी किया था, पाई का मतलब हो गया एक सौ अस्सी। अब इसको चार से भाग लगाएंगे तो आएगा चार चौक सोलह, चार पंजे बीस। अब इसकी हम गुणा करेंगे और कोट माइनस थीटा जो होता है वो माइनस के कोट थीटा, ठीक है। फोर्थ क्वाड्रेंट में कोस और सेक प्लस में होते हैं, बाकी सब माइनस में। तो क्या आएगी इनकी गुणा, पंद्रह पंद्रह पंजे पिछहत्तर का पाँच और पंद्रह चौका साठ, साठ और ये सड़सठ, ठीक है। अब तीन सौ साठ से फिर भाग लगा देते हैं, तीन सौ साठ से भाग कितने को, छः सौ पचहत्तर, तो दो बार दे देंगे, यह आएगी सात सौ बीस, क्योंकि ज़्यादा है तो माइनस में बचेगा, माइनस का दस में से पाँच के बचे पाँच, यहाँ बचा ग्यारह, एक ग्यारह में से सात के बचे चार, ठीक है। तो क्या करना हमें, कोट कितने दो चक्कर लगाए कितने के, तीन सौ साठ के, और फिर माइनस करके फोर्थ क्वाड्रेंट में आ गया, ठीक है। और फोर्थ क्वाड्रेंट में कोस का चिन्ह कैसा होता है, माइनस का, कोट पैंतालीस, कोट पैंतालीस की वैल्यू कितनी होती है, माइनस का एक, तो माइनस पहले से ही है, ये हो जाएगा प्लस। कोट आंसर कितना आ गया इसका, एक आ गया। तो इस तरह से देखिए हमने पूरी एक्सरसाइज ये फिनिश कर दी है। यहाँ पे हम आपको एक इन्फॉर्मेशन देना चाहेंगे, अगर आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ सकते हैं, जहाँ आप वीडियो दे रखे हैं देख रहे हैं, उसके नीचे इस टाइप का बटन होता है साइड में कॉर्नर में, जैसे आप इसको दबाएंगे तो ये इस टाइप का हो जाता है। आपको एक डिस्क्रिप्शन बॉक्स दिखेगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स बोलते हैं उसको, उसके अंदर नीले रंग की एक पट्टी होगी, वहाँ क्लास ग्यारह का ग्रुप है, व्हाट्सएप ग्रुप, आप उसको दबा के हमारे ग्रुप से जुड़ सकते हैं। उस ग्रुप से जुड़ने का फ़ायदा ये होगा, जो हम यहाँ पे सॉल्यूशन आपको करा रहे हैं, इस सॉल्यूशन का पीडीएफ आपको मिल जाएगा, या जो भी कुछ महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन होगी वो इन्फॉर्मेशन जो आपके काम की हम उस ग्रुप में डाल देते हैं। अगली वीडियो तक के लिए आप हमारे चैनल बने रहें, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।